अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब लोग। आज की जो रेसिपी है वो है लिंक्ड पिछली रेसिपी से, यानी कि निहारी से, और ये नान की रेसिपी है। इसके लिए मैंने ली है यीस्ट वन टेबलस्पून, ये मैंने लिया है घी टू टेबलस्पून, ये मैंने लिया है दही टू टेबलस्पून, दूध मैंने लिया है वन कप, ठीक है। मैदा मैंने लिया है एक किलो, ये पिसी हुई चीनी है वन टेबलस्पून और नमक भी है वन टेबलस्पून, ठीक है। ये एक किलो की मेजरमेंट्स हैं। दूध इस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि वो इसको सॉफ्ट रखेगा। अंडा भी इसमें जाता है, लेकिन अगर आप लोग नहीं डालना चाहते तो आप लोग स्किप कर सकते हैं। पहले ड्राई इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे। ये मैंने पिसी हुई चीनी जो है वो इसके अंदर डाल दी है। अब इसके अंदर हम लोग डाल देंगे नमक, ठीक है। और नमक मैंने वन टेबल स्पून में से थोड़ा सा मतलब कर ले दो मतलब चुटकी जितना मैंने बचा भी लिया था। और यीस्ट को नमक से ज़रा साइड पे डालें, मतलब डायरेक्ट नमक के ऊपर आप लोगों ने यीस्ट नहीं ऐड करनी। अब इसके अंदर जो है ना वो इसके अंदर मिक्स चला दें ताकि ये जो सब ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। सही हो गया। पहले हम इसके अंदर ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करके ना तो इस तरह से मिक्स करते हैं जब, तो ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। बाद में मतलब अगर आप इसके ऊपर ही वेट इंग्रेडिएंट्स भी ऐड कर दें तो इसकी जो मिक्सिंग है ना उसमें मसला होता है। आप लोग ऐसे भी कर सकते हैं कि मतलब दूध के अंदर डाल दें चीनी और ये जो दूध है ना एक कप, और यीस्ट डाल दें और उसको जो है ना वो दस मिनट के लिए रख दें, वो फर्मेंट हो जाएगी, मतलब वो अपना, तो फिर आप इसमें ऐड कर दें। लेकिन अगर आप इस तरह से भी करते हैं तो ये भी बहुत अच्छा है, ठीक है। अब मैंने इसके अंदर दही ऐड कर दी है और इसके अंदर मैं अब ये घी ऐड करूँगी, ठीक है। ये जो नान होंगे ये बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होंगे, मतलब कहीं से भी आपको इसमें यानी सख्त सख्त इस तरह से नहीं लगेगा। थोड़ा सा जो घी है वो मैंने बचा लिया था क्योंकि जब मैं इसको गूंद लूँगी तो मैं इसके ऊपर से भी लगाऊंगी। अब जी चलें इसको हम मिक्स करते हैं और फिर हम इसको गूंदना शुरू करेंगे। ये अभी मैंने और कुछ नहीं डाला, ये वही यीस्ट उसके अंदर थोड़ी सी लगी रह गई थी तो मैंने इसके ऊपर ऐड कर दी क्योंकि ज़ाया तो कुछ नहीं करना चाहिए, तो मैंने ये कर दिया। अब मैं इस सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करूँगी और इसके बाद मैं दूध और पानी ऐड करूँगी। पानी इतना ही जितना आपको इसको गूंदने के लिए चाहिए होगा। मैं आपको इसकी कंडीशन शो करूँगी कि मतलब कितनी जो है कितना यानी इसको होना चाहिए किस तरह का, तो आप लोग उसके मुताबिक जो है ना इसको देखते रहिएगा।
ये देखें, अब ये सारा दूध जो है ना हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। फिर हम इसको मिक्स करेंगे और इसके बाद हम इसके अंदर जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता पानी ऐड करेंगे। पहले हम इन चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे आपस में। ये बाउल थोड़ा छोटा था और मुझे इसके अंदर गूंदने में जो है ना वो काफ़ी मसला हो रहा था, लेकिन चलो जब तक गुजारा हो रहा है तो तब तक हम इसी के अंदर ही करते हैं। ये देखिए ये अच्छी तरह मिक्स हो गया, लेकिन अभी आप देखें कि ये आटा नहीं गूंदा है, मतलब डो की फॉर्म में ये नहीं आया है। तो इसके बाद हम इसके अंदर जो है ना वो थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे। ये देखें मैं इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ। एक ही दम पे आपने इसके अंदर पानी ऐड नहीं करना, वरना फिर क्या होगा कि या तो आपसे बहुत ज़्यादा नरम हो जाएगा या इस तरह, तो फिर इसने फर्मेंट भी होना होता है और ये जो है ना डो राइज़ होती है जब, तो उसके अंदर भी ये थोड़ी और नरम हो जाती है। तो आपने इस हिसाब से रखना है इसको। फिर आपकी जो है ना नाप से पेड़े बनेंगे, नाप से ये डो उठाई जाएगी। तो आपने इस तरह आराम आराम से ही इसके अंदर पानी ऐड करते जाना है। यानी आपने डो इस तरह से रखनी है कि अभी जब आप करें ना तो आपको सॉफ्ट लगे, ठीक है, सॉफ्ट देन रोटी वाला आटा, ठीक है, बट मतलब इतनी भी ज़्यादा सॉफ्ट नहीं हो, क्योंकि जब ये राइज़ हो जाएगी ना डो, यानी यीस्ट अपना काम करेगी और ये राइज़ हो जाएगी, इसके बाद ये अच्छी खासी सॉफ्ट हो चुकी होती है। तो इस तरह से आपने इस आटे को रखना है। ये देखें अब मैं इसको ऐसे गूंथती जा रही हूँ, छोटा थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर रही हूँ और इसको गूंद रही हूँ। फिर इसके बाद मैंने इसको एक जो है ना वो बड़ी परात के अंदर जो है ना वो कन्वर्ट कर दिया था, क्योंकि उसके अंदर मुझसे बिल्कुल भी गूंदा नहीं जा रहा था। ये देखें अब इसके अंदर इसको अच्छी तरह से जो है ना गूंद सकते हैं और बस मैं ऐसे ही करती जा रही थी। फिर मैं ये देखें अभी ये हाथों से बहुत ज़्यादा चिपक रहा है। तो अगर मतलब जितना अच्छा आप आटा गूंदे हैं ना उतनी ही अच्छे आपके सॉफ्ट जो है ना वो नान बनेंगे। इसी तरह मैं गूंथती गई थी, आखिर में इसने चिपकना जो है ना वो बहुत ही कम कर दिया था, मतलब कि और ऑलमोस्ट जो है ना नहीं चिपक रहा था। तो फिर अब मैं देखिए मैंने इसको एक बॉल के अंदर कन्वर्ट कर दिया है और मैं इसको हर तरफ से बॉल के अंदर नीचे से भी आपने लगाना है और हर तरफ से मैं इसके ऊपर जो है ना वो ऑयल या घी लगाऊंगी, क्योंकि मैदा जो है वैसे भी आटा बहुत जल्दी ऊपर से जो है ना सिकरी पकड़ लेता है, लेकिन मैदा बहुत जल्दी पकड़ता है, जबकि हमें इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं चाहिए है। तो हमने जो है ना हर तरह से अच्छे से इसके ऊपर ऑयल लगा देना है ताकि कहीं से भी ये ऊपर से खुश्क ना हो। ये देखिए मैं आपको दिखा भी रही हूँ कि हर तरह से मैंने अच्छे से लगा रही हूँ।
आप लोग भी ऐसे कीजिएगा, नीचे से भी इसके मतलब बर्तन पे भी लगाइएगा। और आप देख रहे हैं आपको शो हो रहा है कि मतलब ये किस तरह का है, कितना नरम है, मतलब आप लोगों को शो हो ही गया होगा कि यानी अभी ये a little bit softer than रोटी वाला आटा, लेकिन नॉट टू मच, सही है ना। अब देखिए वहाँ पे मेरा कुकर लगा हुआ था और उसकी हीट इस तक पहुँच रही है। आपने इसके बाद अच्छी तरह इसका ढक्कन बंद करके ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे हीट हो, सही है। फिर अब आप देखें तब कितना था आटा और अब ये कितना अच्छा राइज होके कितना हो गया है, और आप लोगों को मैंने दिखा भी दिया है कि ये किस तरह से सॉफ्ट है। अब भी आप इसके मतलब पेड़े अच्छी तरह बना सकते हैं। मैं इसका पेड़ा बना रही हूँ और इतना पेड़ा जो है ना आप बनाइएगा, क्योंकि जो नान वाली रोटी होती है उसको हम बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलते हैं, सही है ना। मतलब वो रोटी की निस्बत थोड़ा सा मोटा हम इसको बेलते हैं, तो इस हिसाब से आप अपना पेड़ा रखिएगा। अब ये देख लें कि मतलब ये इतनी सॉफ्ट है कि इसका पेड़ा बन सकता है। अगर ये इससे ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती ना तो फिर इसका पेड़ा बनाना मुश्किल हो जाता, बल्कि इसको हाथ में ही उठाना मुश्किल हो जाता, सही है। इस तरह करके जी इसके पेड़े बनाते जाएं और रखते जाएं। लेकिन जैसे ही फ़र्स्ट पेड़ा आप लोग बनाएं तो वो कीजिएगा, मतलब क्या कहते हैं, ऊपर से ना कोई रुमाल, किचन टॉवल वगैरह क्या कि वो कीजिएगा, गीला करके ऊपर डालिएगा, वरना ये खुश्क हो जाएंगे ऊपर से और फिर आपसे नहीं बनेंगे। तो ऊपर ये मस्ट है कि आप लोग इसके ऊपर गीला कुछ आप लोग रखें, या अगर आप लोगों के पास जो है ना वो क्लिंग रैप है तो आप लोग उससे इसको अच्छी तरह रैप कर दें ताकि हवा का जो है ना वो गुजर ही ना हो, तो ये खुश्क नहीं होंगे। बस जी ऐसे पेड़े बनाते जाएं और रखते जाएं, बनाते जाएं और रखते जाएं। और ये देखें ये मेरे पेड़े बन के तैयार हैं और आप लोगों को नज़र आ ही रहा होगा कि ये मैंने नॉर्मल रोटी से थोड़े बड़े पेड़े रखे हैं, क्योंकि हमने इसको पतला नहीं करना है ज़्यादा। अगर हम लोग ज़्यादा पतला करेंगे तो फिर ये उठाई भी नहीं जाएगी। अभी आप लोगों को देखिए ना नज़र आ रहा है कि ये थोड़ी मोटी सी रोटी है, बस इतना मैंने इसको बेला, आपको साइड से इसकी मोटाई नज़र आ रही है ना। अब आपने जो साइड, ठीक है ना, जो साइड आपने डालनी है तवे के ऊपर, तवा आपने या फ्राई पैन ले लें, स्टील का होना चाहिए, नॉन स्टिक नहीं होना चाहिए। उसके ऊपर डालेंगे ना तो ये चिपक जाएगा। यानी क्या करेंगे कि रोटी बेल ली, उसके ऊपर पानी लगा दिया, वो जो पानी वाली साइड है ना वो आपने तवे के ऊपर डाल देनी है। जब वो तवे के ऊपर डाल देंगे, ये स्टील का बर्तन होगा तो ये उसको चिपका लेगा। जब आप अभी आपने देखा ना इसके ऊपर बबल्स आए, जब बबल्स ऊपर से आ जाए आपने इसको इस तरह से उल्टा कर देना है। उल्टा कर दिया तो फिर आपने नीचे से बार बार चेक करते रहना है, बार बार चेक करते रहना है और ये हो जाएगा।
यानी ऊपर से कलर इसका आ जाएगा, ऊपर से भी पक जाएगा तो बस आपने इसको उतार लेना है और ये बहुत ही आसानी से उतर जाता है। ठीक है, आप लोगों को इतनी ख़ास जो है ना वो मेहनत नहीं करनी पड़ती। ये आप देखिए इसके ऊपर जो है ना वो कलर आ रहा है, आ रहा है ना कलर, तो बस आपने इसी तरह कलर लाते आना है। मैं बार बार आपको शो कर रही हूँ कि ये देखिए ये साइड से बार बार दिखाने की कोशिश कर रहे हैं मेरे हस्बैंड आपको कि यहाँ पे बबल्स आ रहे हैं। जब ये बबल्स आना शुरू हो जाए तो फिर टाइम है कि आप इसको उल्टा कर दें और ये बिल्कुल भी नहीं गिरेगा, आप लोग बिल्कुल भी फ़िक्र नहीं कीजिएगा, ये गिरेगा नहीं बल्कि चिपका रहेगा। ये देखें, और ये आसानी से जो है ना ये आ जाता है, जब आप इसको हटाते हैं तो ये आ जाता है साइड पे। अब ये जी इसकी फ़ाइनल लुक थी और मैं आपको ये भी बताऊँ कि मतलब बाकी सब काम मैंने, लेकिन तवे के अंदर डालने का काम और फिर तवे के ऊपर ये सेंकने का काम ये मेरे हस्बैंड ने किया था। मतलब हाफ हाफ पार्टिसिपेशन थी नान बनाने में हम दोनों की। तो ये देखें इस तरह से बने थे और ये बहुत ही सॉफ्ट थे और यानी निहारी के साथ, हलीम के साथ, इस तरह की चीज़ों के साथ जो है ना वो रोटी के बजाय नान ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो आप लोग जो है ना जब इतनी मेहनत एक डिश को बनाने में कर रहे हो तो थोड़ी सी मेहनत और कर लीजिएगा। अगर आप लोग बाज़ार से नहीं लेके आ रहे तो आप लोग ख़ुद नान बना लीजिएगा। तो बहुत आसानी से इस तरह से बन जाते हैं और आई थिंक रोटी की निस्बत जल्दी ही बनते हैं थोड़े। अगर आप लोगों को आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपनी फैमिली के साथ भी शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. Subscribe my channel and share with your friends and family. अल्लाह हाफिज़।